सोना, गहने या नसीले पदार छिपाने के लिए लोग अलग-अलग तरीके अपनाते हैं अक्सर एरपोर्ट्स पर ऐसे कई लोग पकड़े भी जाते हैं ऐसे ही तीन नागरीकों को मुंबई एरपोर्ट पर पकड़ा गया है बता दें इन लोगों के पास से डेड़ करोड रुपे का सोना बरामत किया गया है कश्टम विभाग के अधिकारियों ने इन विदेशी नागरीकों को हिरासत में ले लिया है और उन से पूस्ताज की जा रही है वहीं आपको बता दें ये विदेशी नागरीक अदीस अबाबा से मुंबई आये थे इन लोगों ने अपने अंडर्वेर और जूते की सोल में सोना छिपा रखा था कुल सोना तीन किलो ग्राम से भी ज़ाद था और इसकी कीमत डेड़ करोड रुपे आ की गई है कश्टम विबाग के अधिकारियों ने तसकरी की आरोग में इन लोगों को हिरासत में ले लिया है इन लोगों से यह जानने की कोशिश की जा रही है कि इस तरह से सोना छिपाने की वज़ें क्या थी वहीं आपको बता दें यह कोई पहला मामला नहीं है इसी तरह के कैई और मामले सामने आ चुके हैं जिन में लोग अपने सरीर के हिस्सों में सोने को लिक्वीड अवस्ता में छिपाते हैं हाला कि कश्टम विबाग के अधिकारियों से ये बच नहीं पाते और अक्सर एरपोर्ट्स पर ही पकड़े जाते हैं इस तरीके से सोना लाने का मकसद इंपॉर्ट डूटी और अन्य तरीके से टैक्सों से बचना होता है बता दें हाली में देश के अलग-अलग हवाई अड़ो पर कश्टम विबाग ने के लोगों को नसीले पधारतों और सोने चांदी की चीजों के साथ गिरफतार गया था जिनकी तसकरी करने की कोशिस किजा रही थी ऐसे ही तमाम जानकारी के लिए बने रही है इन खबर के साथ